आज जो मैं आप लोगों के साथ यार करने वाली हूँ वह है दो ही स्टेप में आप अपने पिंपल को कैसे ठीक करेंगे विडियो में आप लोगों के साथ यार करती हूँ कि मेरे जॉलाइन में बहुत सारा पिंपल्स आ गया है अप्रोक्समेटली 100 एभाव था मतलब इतना च्छोटा च्छोटा था अग्दम भरती हो गया था एक इंच भी नहीं जागा शोड़े थे इतना सार बहुती हो गया था एक इन्च्छ बन में लें बहुत सब्संवेत और मेरे स्किन में पहुत सारह है हलाकि मैं अभी कोई भी market based product यूज नहीं की हूँ इस pimple को ठीक करने के लिए 100% organic way में ठीक हो रहा है और कोई भी आतनीका marks अभी तक सो नहीं हो रहा है क्योंकि अलड़ी इस तरफ pimple ठीक होने को आ गया है और इस तरफ अभी भी है अभी भी मतलब बहुत सरा है जूट नहीं सेडेस में मुझे बहुत अच्छा रेजल्ट मिलने वाला है क्योंकि हम लोग जो मिल्यक्लास फैमिली में आते हैं ना जो बिलॉंग्स करते हैं वो आते ही इसलिए कि उनके साथ प्रॉब्लम्स और टेंसर ना लेकिन उस चीज़ को हैंडल करने के लिए थोड़ा सा स्ट्रॉंग बनना चाहिए थोड़ा सा पॉजिटिव रहना भी जर ठीक तो आज का गुव्लम्स औरप लेगा है बहुत बार अपने बहुंत ब्रेशी को रगोचंव करेंगे पिमपल लाने का सिर्फ एक वज़ा कभी नहीं होता है बहुत सरे हमितार стран के जाब लीगिलीकी привет लीकिन अगवाशी से अपने रहाय्याघर। लीडंगे तो वह जाते जाते हमारे पेस में आकनी का मार्ट छोड़कर जाएंगे उसको ठरब करने के लिए और एक टेंशन दूरू हजाएगा ज्यादा कुछ नहीं तरू होज़ाईगा लाइफ में कम टेंशन ने ने करेगा fine lens my lens को भी अच्छे से ट्रेट करेगा यह सारे जीजे आपको सिर्फ 2 ही स्टेप में मिलने वाला है मेरे स्कीन में बहुत सारा पिंपल्स आ गया था मैं सच में बहुत जादा तर गई थी लेकिन जो मैं आप लोगों के साथ से आर किया हूं ना स्कीन नहीं करेंगे मेरे स्कीन में 80-85% पिंपल्स टोटल ही गायब हो चुका है और एक सिंगल मार्क नहीं आकनी का आज जो मैं आप लोगों के साथ सेयार कर रही हूं वह नेक्स सेवेन डेस का मेरा स्कीन क्या रूटीन है उमीद करती हूं आप लोगों को अच्छा लगेग भूट इसके लिए मैं ले रहे हूं फाइब तो शीक्स टीज़पून मसुर्ण है उसको अच्छे से ब्लेंड करहें और निकाल देरी जो इन पाइन पाउडर निकाल देरी जो निकाल लाओट निआ ने लिए कर देंगे दो पाट पना देना धेना है सेम वांटीटी का ए क्लिन करेंगा प्रोटीन्स मिनर्लाल एंद पीटामीन से अवेलेबंड है जेंटलि एक्सपुलिएट करने में हल्प करेंगा यह जो आपको मिलेगा इस में थोड़ासा छोटा छोटा गदम नाइनो पैटीकल Belgian में एक प्याटिकल्स मिलेगा जो आपकी स्कीन को एक्सप्लेट करने में हेल्प करेगा मसूर डाल अकनी के लिए बहुत अच्छा है प्रोसेस होता है उसको स्लोडाउन करेगा आपको अपने हिसाब से थोड़ा सा वन टीस्पून या फिर हाफ टीस्पून यहां से पाउडर ले अगर आप दिन में अप्लाई करते हैं तो नेक रिया को जरूर कभर किजिएगा एकदम हलके हातों से जीरो प्रेशर में आपको जैसे फेस्वास करते हैं बैस से ही उसको रब करना है मुल्टा नीमिट्टी में भी अल्सो नेच्राल क्लिंजिंग प्रपरटीज आभेलेब करेगा मुल्तानी मिट्टी में और ऑईल अब्जर्विंग प्रपरटीज आभेले बुले जिन लोगों का ऑईली स्किन है उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है एकसे सिवाम प्रडक्शन को कंट्रोल करेगा पॉफेक्ट इंग्रेडियन्स से है इसमें जिन लोगों का अच्छे से अच्छे से रब करना है अपने पिंपल को जितना पोक करेंगे वह आपके स्किन में उतना अकनी का मांग छोड़के जाएगा इसलिए प्लीज हलके हातों से यह सारे प्रोसेस कीजेगा नेक्स्ट जो आधा पार्ट आप रखे होंगे मसूर डाल उसके साथ नेक्सट आपको ओन 3 टी पून लेकर है लेना है तॉर्मेरिक है अ कीजैन में खाने वाला हल्दी ले रहे है पींच ठीनों को आपको मिक्स कनाया है और एक राट cathedral में इस्टोर करना साइन देँस करने में हेल्फ करेंगा यू भी देस के बज़यसे जो होने वाला हैम उसको प्रोटेट स्प्रीन जियुक्त साथ चाहिए उतना ले लेगा एक पेस्ट बना लेगा एगें दर मिलक समय वहें पेश्ट बना यह आपको आपके skin में apply करना है और apply करने का तरीका आप लोगों को पता है हमेशा upward direction में होगा आपका apply क्योंकि ही face mask है तो और मेरी क्या करता है मेरी जान यह तो आप सब को पता होगा आंटी बैक्तरियल पोपरीज़ जे बस इतना नहीं है इसके साथ साथ हमारी две टक्सफर्स को भी लाइट्निंग करने में हेल्फ करेंगा अरा है यह में जो सर्कल्स ह customers होता है उसको ट्रिट करने में हेल्फ करेंगा स्कीन के जो आउंस होता है जो लोग पप-प कर दे त었다 पिंपल को उन वह ब्लेडिंग भी हो जाता है पॉस निकलने के बार उसको ट्रिट करेगा मतलब वह स्कीन के ऊपर अगर कोई जख़म है तो उसको ट्रिट करने में हेल्प करेगा एक्निक स्कार्स के ऊपर बहुत अच्छे से वाक आउट करेगा गलो आड करेगा आंटी एजिंग जिसे हम लुकवा मॉटर कहते हैं उसके साथ आपको वासाउट कर लेना है अगर आपका पिंपल पॉर्ण स्केन है ना इस चीज़ को सेवें देज करके देखिए कॉमेंट वक्स ओपन छोड़ के जा रही हूं आप अपने टाइम मुझ पर इंवेश्ट किये है तो आपकी मर् आप आके जो चाहे बोल सकते है नो डाउट मैं आपकी बाते सुनूंगी समझूंगी और आपको रिप्लाइ भी करूंगी आपकी हर कॉमेंट का चाहे अच्छा हो बुरा हो कुछ भी हो मैं खुद नैचुरली तरीके से अपनी पिंपल को ट्रेट कर रही हूं हाला कि मुझ अगर नहीं है तो इस चीज को अगर आप करते हैं तो आपके एजिंग प्रोसे स्लोडाउन होगा स्माइल लेंड फाइल लेंस डिंकेल से सारे चीज़े ट्रेट होगा आज से मैं आप लोगों को कभी नहीं बूलूंगी कि आप मेरे चानल को लाइक किजिए शेयर कर जिए सब्सक्राइब कर दिजिए आपके मर्जी थैंक ये सो मच पर वाचिंग लव यू वाल टुक्या बाबाई